आगे बढ़िए, ठीक है। इनका नाम सुना हुआ लेविंथल पैराडॉक्स, ठीक है। What does it mean? अच्छा, पैराडॉक्स क्या होता है? जो होना चाहिए वो नहीं है। कोई और? पैराडॉक्स का मतलब ये होता है कि which seems to be illogical but still it can be true. ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला कि पैराडॉक्स का मतलब है which seems to be illogical but still it can be true. मतलब कुछ ऐसी चीज जो आपको इलॉजिकल लगे लेकिन फिर भी सत्य है या सत्य हो सकता है, दैट इज लेविंथल पैराडॉक्स। मतलब जो एक्चुअली जो ट्रेडिशन है, ऑर्थोडॉक्स का मतलब जैसा होना चाहिए और पैराडॉक्स का मतलब जो होना चाहिए उससे थोड़ा सा अलग चल रहा है, ठीक है, इसको बोलते हैं paradox. Orthodox paradox, orthodox paradox, ये दो स्टेटमेंट्स यूज किए जाते हैं। ऑर्थोडॉक्स का मतलब जैसा होना चाहिए, जैसे का मतलब है आप Vedemy पे सही से जो है रिएक्ट करें, यह है ऑर्थोडॉक्स। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो क्लास में आने के बाद पूछते हैं सर आपकी आठवीं शादी कब हो रही है, ठीक है, ऐसे होते हैं पैराडॉक्स। मतलब ये बच्चों की हरकतें नहीं, आंटी वाले हरकतें हैं, ठीक है। तो कुछ जन्म से पहले ज्यादा मैच्योर हो जाते हैं, ये पैदा होते ही पूछते हैं कि आंटी के घर में क्या हुआ है ना, पैदा हुए होंगे मम्मी से पूछेंगे आंटी के घर में जो है टिंडे बने हैं ना मम्मी, हमारे यहाँ तो भिंडी बनी है, मजा आएगा, ये ऐसे ही होते हैं, ठीक है। नाउ पैराडॉक्स स्टूडेंट से आगे बढ़ते हैं और लेविंथल जी ने प्रोटीन पैराडॉक्स की कहानी बताई। और what is paradox, let's try to understand. Imagine, imagine hundred residue protein. Imagine करो कि आपके पास एक प्रोटीन है जिसके पास सौ रेजिड्यूज है, मतलब सौ अमीनो एसिड्स है, विथ थ्री पॉसिबल कॉन्फॉर्मेशन, और हर रेजिड्यू के पास तीन पॉसिबल कॉन्फॉर्मेशन हो सकते हैं। एन सी अल्फा सी में ओमेगा जो होता है उसमें तो कोई दो ही रोटेशन होता है, जीरो और वन एट्टी डिग्री। अब तीन रोटेशन के तौर पे अगर बात करें तो हमारे पास जो डाईहेड्रल एंगल्स होते थे वो चार होते थे, चार में एक के अलोंग रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन है तो तीन ही तो होंगे, एक फाई के अलोंग होगा, साई के अलोंग होगा और काई के अलोंग होगा। ओमेगा के अलोंग तो रोटेशन रिस्ट्रिक्टेड होता है, तो ज्यादातर ज्यादातर ओरिएंटेशन कितने होंगे, थ्री होंगे। अगर कुछ नहीं भी दिया रहे, अगर कुछ नहीं भी दिया रहे तो कितने मान के चलोगे, थ्री मान के चलोगे, ठीक है। अगर नहीं भी दिया है तो डिफॉल्ट केस यही है। अब सौ रेजिड्यूज हैं, सभी के लिए तीन कॉन्फर्मेशन है, पहले के लिए तीन, दूसरे के लिए तीन, तीसरे के लिए तीन, चौथे के लिए तीन, पांचवें के लिए तीन। तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी टोटल की, कितनी कॉन्फर्मेशन हो सकते हैं? अगर हर अमीनो एसिड तीन कॉन्फर्मेशन करे तो सौ अमीनो एसिड के लिए कितने कॉन्फर्मेशन हो सकते हैं?
थ्री टू पावर हंड्रेड। अगर इस थ्री टू पावर हंड्रेड को मैं टेन के पावर के हिसाब से समझूं तो ये वैल्यू होती है five into ten to power forty seven. कितनी वैल्यूज है? Five into ten to power forty seven conformations, यानी सौ अमीनो एसिड या सौ रेजिड्यूज अगर तीन कॉन्फॉर्मेशन करे तो कितने टोटल कॉम्बिनेशन ऑफ कॉन्फॉर्मेशन हो सकते हैं, वो है आपका ten to power forty seven conformations into five. अब अगर मैं एज्यूम करूं कि जैसे एक बॉन्ड रीओरिएंट में जितना समय लगता है, जिसको बोलते हैं ten to power thirteen structure per second, let's assume that protein can explore new conformation, मतलब कोई भी प्रोटीन अपना नया कॉन्फॉर्मेशन उसी रेट से कर रहा है जिस रेट से कोई भी बॉन्ड अपने आप को रीओरिएंट कर सकता है। मतलब एक बॉन्ड एक सेकंड में टेन टू पावर थ्री साइड्स में रीओरिएंट कर सकता है। This is the speed of one bond reorientation. तो अगर मैं इसी को एज्यूम करूं कि टेन टू पावर थर्टीन स्ट्रक्चर्स एक सेकंड में जो है वो हो सकते हैं, और कितने कॉन्फॉर्मेशन है टेन टू पावर फोर्टी सेवन, तो अगर एक कॉन्फर्म एक टेन टू पावर थर्टीन स्ट्रक्चर्स एक सेकंड में है तो इतने कॉन्फॉर्मेशन को अचीव करने के लिए कितना सेकंड की जरूरत पड़ेगी, लेट्स कैलकुलेट इट। तो अगर हमें कैलकुलेट करना हो time to explore all conformations, इतने कॉन्फॉर्मेशन एक सेकंड में है तो five into ten to power forty seven conformation के लिए क्या होगा, five into ten to power forty seven divided by ten to power twenty, ten to power thirteen, यही होगा कि नहीं होगा? आप इसको इससे डिवाइड कर दो, सेकंड्स पता चल जाएगा। एक सेकंड में अगर टेन टू पावर थर्टीन कॉन्फॉर्मेशन है तो इतने कॉन्फॉर्मेशन कितने सेकंड में होंगे, आपने डिवाइड कर दिया तो ये वैल्यू कितनी आती है, five into ten to power thirty four seconds, और five into thirty, five into ten to power thirty four seconds is equal to one point six into ten to power twenty seven years, जो कि एज ऑफ यूनिवर्स से भी ज्यादा है। मतलब एक सौ अमीनो एसिड का प्रोटीन अपना कॉन्फॉर्मेशन ही अचीव नहीं कर सकता, जो कि जिसको अचीव करने के लिए उसको एज ऑफ यूनिवर्स से कई गुना ज्यादा साल लग जाएंगे। दिख रहा है कि नहीं? लेकिन ये हंड्रेड अमीनो एसिड रेजिड्यू अपने आप को कितने देर में ओरिएंट कर लेता है? दिस इज पैराडॉक्स ना। कैलकुलेटिव तौर पे देख रहे हो, जो होना इट सीम्स इलॉजिकल, भाई एज ऑफ यूनिवर्स से ज्यादा उसका फोल्डिंग टाइम लग रहा है, लेकिन वो हो कितने समय में जा रहा है? पांच सेकंड्स में। तो ऐसे केस को क्या बोलते हैं? लेविंथल पैराडॉक्स। मतलब जो इलॉजिकल लग रहा था still it is true, because या बोल सकते हैं जो होना चाहिए ट्रेडिशनल उससे अलग हो रहा है, दैट इज लेविंथल पैराडॉक्स। ठीक है, तो बड़ा इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है। अब आखिर में दिमाग में आता है कि ऐसा क्यों, आखिर इतने अमीनो एसिड्स जिसका लॉजिकली ऐसा जो है कैलकुलेटिव अप्रोच है वो इतना जल्दी कैसे हो जाता है? इसी को एक्सप्लेन करने के लिए हमारे किसने काम किया था? साइरस लेविंथल ने। इनका पूरा नाम क्या था? साइरस लेविंथल। इन्होंने ही बात किया था। लेकिन लेविंथल का कॉन्सेप्ट जो है वो ज्यादा वैलिड नहीं है, मैं आपको बता दूँ, ठीक है। तो लेविंथल ने बताया था कि many proteins folds in the seconds और less, how this is possible. Levinthal का पैराडॉक्स का जो कॉन्सेप्ट था वो एक्सप्लेन बहुत ज्यादा नहीं करता है, इसके कौन करता भी उसके ऊपर बात करेंगे हम, ठीक है। तो दो कॉन्सेप्ट आता है, एक आता है लोकल मिनिमा और एक आता है ग्लोबल मिनिमा। क्या आता है जनाब? लोकल मिनिमा और ग्लोबल मिनिमा, ठीक है। और ये लोकल और global minima it is related to the energy concepts. Levinthal paradox can not explain exactly कि क्यों ये पाँच सेकेंड लगा था। लेविंथल ने सिर्फ बताया था कि ये पैराडॉक्स हुआ है, उसको एक्सप्लेन करने का कॉन्सेप्ट हुआ था एनर्जी फनल। तो अब मैं एंड एनर्जी फनल की बात कर रहा हूं, क्या बोल रहा हूं मैं? एनर्जी फनल। और इसके लिए कई और साइंटिस्ट थे, अब बहुत सारे साइंटिस्ट थे इसलिए मैं किसी एक का नाम नहीं मेंशन कर रहा हूं। अब एनर्जी फनल को समझने की कोशिश करिएगा, हाउ एनर्जी फनल्स ऑपरेट्स। तो there is a local minima एक कॉन्सेप्ट होता है और एक ग्लोबल मिनिमा होता है। Local minima is a intermediate energy states and whereas protein is partially folded but not yet in its native conformation. ठीक है, जब कोई भी प्रोटीन अनफोल्डेड होगा तो उसकी एनर्जी हाई होगी कि कम होगी जनाब? मैंने कुछ बताया था आपको अभी कुछ देर पहले फोल्डिंग प्रोसेस के ऊपर मैं एक बार, अ, जो है क्विक लेके चल सकता हूं। तो मैंने बोला कि प्राइमरी स्ट्रक्चर है और प्राइमरी स्ट्रक्चर को आप क्या बोलते हैं? अनफोल्डेड की फोल्डेड? अनफोल्डेड। ये क्या जाएगा? क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर बनाएगा। क्रिस्टलाइन के बाद क्या बनेगा? सेकेंडरी स्ट्रक्चर होगा। अब इसमें क्या होगा? हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक कोलैप्स होगा तो क्या बनेगा? मोल्टन ग्लोब्यूल बनेगा। और मोल्टन ग्लोब्यूल के बाद हाइड्रोजन बॉन्ड, डाइसल्फाइड और आयनिक ये बनेंगे तो क्या बनता है? डिस्क्रीट। और डिस्क्रीट स्ट्रक्चर से क्या आ जाता है? नेटिव। अगर, अगर देखा जाए तो primary structure that is unfolded, molten globule, discrete और नेटिव, ये चार बीच के स्टेप्स हैं, ठीक है। इसको अगर मैं इसको और थोड़ा इंटरेस्टिंगली बोलूं तो U M D N, U M D N आ जा रहा है। इसमें सबसे ज्यादा हाईएस्ट एनर्जी किसकी होगी?
अच्छा, ये प्रोटीन फोल्ड क्यों कर रहा है? अपनी एनर्जी को मिनिमाइज करने के लिए। प्रोटीन का अल्टीमेट केस क्या है कि that should minimise the energy, energy को मिनिमाइज करने के लिए। अब क्या होता है कि लाइक एनर्जी मिनिमाइज करने के लिए सारे के सारे कॉन्फर्मेशन जो है वो, अ, बेसिक तौर पे चल रहे हैं। अब अगर हर एक बॉन्ड अलग-अलग कॉन्फर्मेशन ट्राई करने जाए तो एज ऑफ यूनिवर्स से ज्यादा उसको टाइम लग जाएगा, जो कि प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है। तो आखिर में ये प्रैक्टिकली 5 सेकंड में पॉसिबल कैसा है, उसी के लिए मैं एनर्जी फनल का कॉन्सेप्ट बताने की कोशिश कर रहा हूं। अब फिलहाल के तौर पे समझिएगा कि हाईएस्ट एनर्जी किसकी है, अनफोल्डेड की। उसके बाद जो एनर्जी होगा उस किसका होगा, मॉल्टन ग्लोब्यूल का, कम होता चला जा रहा है, और मॉल्टन ग्लोब्यूल से कम होते होते डिस्क्रीट, और सबसे मिनिमम एनर्जी किसकी होगी, तो एनर्जी जो है वो ऊपर से घटते हुए आ रही है। अगर मैं यहां पे एनर्जी का ऑर्डर बोलूं, दो चीजों के ऊपर बात कर रहा हूं, याद रहे, मैं यहां पे एनर्जी का ऑर्डर बोलूं तो सबसे ज्यादा एनर्जी किसकी होगी, अनफोल्डेड, मॉल्टन ग्लोब्यूल, डिस्क्रीट। और अगर मैं स्टेबिलिटी की ऑर्डर बोलूं तो यहां पे देखो एनर्जी नहीं स्टेबिलिटी पूछ रहा हूं मैं, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। तो ये स्टेबिलिटी और एनर्जी का ऑर्डर आपको क्लियर हो रहा है। अब सवाल आता है कि कैसे जो है इतने कॉन्फॉर्मेशंस में थे फास्ट 5 सेकंड में जो है वो चीजें होती हैं, उसके लिए एनर्जी फनल होता है। फनल क्या होता है? फनल कुछ इस तरीके से आप शो कर सकते हैं कि ऐसे जो है कुछ फनल जैसे होते हैं, और यहाँ पे ऐसे कोई प्रोटीन जो है डिस्क्रीट स्ट्रक्चर चलता रहता है। अब बड़ा इंटरेस्टिंग सा केस समझिएगा, जैसे आप लोग कभी बचपन में ऐसे समझ लीजिए कि बचपन आपका आ गया हो और आप खेलने की कोशिश कर रहे हो, अगर कुछ इस तरीके का फनल आपको नजर आए लाइक दिस वन, इसमें दिया नहीं है, मैं यहीं पे ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है, कुछ इस तरीके का केस है। अब ये जो है जरा ध्यान देने की कोशिश करिए, अगर कोई बच्चा जो है यहां से दौड़ भाग रहा है, दौड़ भाग रहा है, दौड़ भाग रहा है, तो वो यहां पे गिर जाए, गिर भी सकता है। हर किसी पर्टिकुलर कह सकते हैं कि ऐसे मूव कर रहा है, इधर मूव कर रहा है, इधर मूव कर रहा है, तो यहां गिर सकता है। लेकिन ये अगर उसकी मिनिमम एनर्जी नहीं होगी तो यहां से उठ के फिर से बाहर आएगा, फिर ऐसे ऐसे यहां से फिर जाएगा, फिर उठ के बाहर जाएगा, और कहां पहुंचेगा, सबसे मिनिमम। मिनिमम एनर्जी का जो ये फनल है, ये जो फनल है वो ज्यादा डीप है कि ज्यादा नैरो है?
ज्यादा डीप है। डीप जो मिनिमम एनर्जी का जो फनल होगा, यही जो है फनल है, और ये फनल कैसा है? डीप है। अच्छा, इस फनल से बाहर निकलना आसान है कि डिफिकल्ट होगा? और जो ये जिनके फनल यहां पे शैलो दिख रहे हैं, ये कुछ ऐसे फनल्स हैं जो कैसे हैं? शैलो है। शैलो का मतलब कम डीप है, लेस डीप है। तो ये जो होंगे इनसे निकलना आसान है कि डिफिकल्ट होगा? आसान होगा ना। ये जो मिनिमा, इसमें देखो ए एनर्जी फनल है, एनर्जी में ये जो मिनिमम होंगे ये पूरी एनर्जी का मिनिमम है कि अपने अपने एनर्जी का मिनिमम है? तो ऐसे में एनर्जी को क्या बोलोगे? लोकल मिनिमा। क्या मेंशन करोगे? Local minima. और इन सभी मिनिमा में से, in all the local minima, सबका एनर्जी सबसे कम किसका है? इस वाले का। तो इसको क्या बोलोगे? Global minima. तो सभी में से सबसे जो सारे के सारे एनर्जी स्टेट्स हैं, सारे एनर्जी फनल से सबसे ज्यादा ग्लोबल मिनिमा का है, ठीक है। तो यही केस आपके प्रोटीन के साथ है। प्रोटीन जब यहां पे अलग-अलग कॉन्फॉर्मेशन सर्च करता है तो वो हर एक कॉन्फॉर्मेशन को नहीं सर्च करता, उसमें हर बॉन्ड को ओरिएंट नहीं करता। कुछ बॉन्ड ओरिएंट होते हैं और जैसे किसी बॉन्ड के ओरिएंटेशन से उसकी एनर्जी कम होती है वो तुरंत उस लोकल मिनिमा में फॉल ऑफ करेगा, उससे फिर दूसरे लोकल मिनिमा में जाएगा एंड सो ऑन, और तुरंत ग्लोबल मिनिमा में पहुंच जाएगा विद इन सेकेंड्स। उसे हर एक बॉन्ड को रीओरिएंट करने की जरूरत नहीं है, उसे एनर्जी के हिसाब से वो करता है। लेट्स सी हियर, ये डायग्राम आपको एकदम इजीली क्लियर कर देगा। देखो जरा सा, ये देखो प्रोटीन कॉन्फॉर्मेशन है, ये देखो उसकी, देखो एक लोकल मिनिमा, इस लोकल से दूसरे लोकल मिनिमा में, दूसरे लोकल मिनिमा से ग्लोबल मिनिमा में, और यहीं पे स्टेबल हो जाएगा। एक बार फिर समझिए कि देखिए ये रैंडम ऐसा सर्च कर रहा है कुछ कॉन्फॉर्मेशन को, बॉन्ड ओरिएंट कर रहा है यहाँ पे प्रोटीन, पहले लोकल मिनिमा में गया, एनर्जी कम हुई, दूसरे लोकल मिनिमा और कम हुई, फिर ये ग्लोबल, अब इससे ऊपर आएगा ही नहीं। This is how the concept of energy funnel. See, दिख रहा है ना, ये प्रोटीन फोल्ड कर रहा है और इससे एनर्जी उसकी घटते घटते चलती चली जा रही है। ये अभी हर जगह ट्राई नहीं करेगा, एक जगह तुरंत मिनिमम हुआ, फिर उससे मिनिमम, फिर उससे मिनिमम, ये केस बनेगा। ये ऐसे ऐसे रैंडमली सर्च करते करते पहले ग्लोबल मिनिमा में, एक लोकल मिनिमा में, इस लोकल से इस लोकल मिनिमा में, ये लोकल मिनिमा वन हुआ, ये लोकल मिनिमा टू हुआ, और इस लोकल मिनिमा से फिर ये ग्लोबल मिनिमा में चला गया। तो this is the case here. See, अगर समझ में आ रहा हो तो देखो इस तरीके से घूमते हुए कहां पहुंचा वो, लोकल मिनिमा वन, फिर local minima two, and local minima two से फिर global minima. This is the protein folding. Clear हुआ कि नहीं हुआ एनर्जी फनल कॉन्सेप्ट? अरे हाँ या ना?
तो यही चीज यहाँ पे भी बताई गई है। ऐसे कई सारे लोकल मिनिमास होंगे, एनर्जी मिनिमाइज होती रहेगी, होती रहेगी, होती रहेगी और फाइनली कहाँ पे चला जाएगा, ग्लोबल मिनिमा में। So this is how you क्यों यू कैन से कि ये एनर्जी फनल का जो कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा ही आता है। तो एनर्जी फनल्स में एनर्जी बैरियर को जो है वो बेसिक तौर पे खत्म किया जाता है और सबसे मिनिमम एनर्जी स्टेट किसको शो किया जाता है, नेटिव को। ये एनर्जी फनल सबसे मिनिमम किसका होगा, नेटिव का, ठीक है। अब इसी पे कई सारे क्वेश्चंस भी आते हैं और क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आता है। अब अगर उस एनर्जी फनल को डायग्राम वाइज जब मुझे शो करना हो तो देखो एक ऐसे लोकल मिनिमा है और फिर इस तरीके से जो है ये सबसे नीचे वाला जो होगा वो क्या होगा, सभी इसमें से सबसे मिनिमम होगा, तो उसको क्या बोलोगे, ग्लोबल मिनिमा। तो सबसे हाईएस्ट जो एनर्जी होगी वो किसकी होगी, अनफोल्डेड की। ये अगर मैं इस स्ट्रक्चर को ए बोल रहा हूं, यहां पे कोई स्ट्रक्चर में मैंने बोला ए, तो वो क्या होगा, अनफोल्डेड होगा। इससे नीचे जाएँगे, अगर इस स्ट्रक्चर को बोला बी, तो ए के बाद अनफोल्डेड के बाद कौन आएगा, मोल्टन ग्लोब्यूल। उससे कम एनर्जी मोल्टन ग्लोब्यूल की होती है। उससे नीचे किसकी एनर्जी आ रही है, डिस्क्रीट इंटरमीडिएट की। और एकदम मिनिमम ग्लोबल मिनिमा पे किसकी होगी, नेटिव की, ठीक है। यही तो होगा ना, सबसे हाईएस्ट जो है अनफोल्डेड, फिर मोल्टन ग्लोब्यूल और फिर जो है इस तरीके से चलता रहेगा। क्वेश्चन ऐसे ही एग्जाम में आते हैं, ए बी सी डी करके दिया रहेगा, पूछेगा बताओ ए बी सी डी है क्या, यू हैव टू टेल कि हाँ बताओ ए बी सी डी है क्या। इस तरीके के केसेस जो है वो आपके पास आ जाते हैं। पढ़ा है कभी कि नहीं? नहीं, कोई बोला नहीं पढ़ा है। तो यहाँ पे जो एनर्जी सबसे ऊपर होगा अनफोल्डेड, फिर होगा एम मोल्टन ग्लोब्यूल, फिर होगा डिस्क्रीट, फिर होगा नेटिव, ठीक। ये कहानी होती है in the case of folding process. कुछ और भी ऐसे होते हैं प्रोटीन्स, कुछ और भी ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जिसमें कुछ नॉन नेटिव एग्रीगेशंस भी प्रोटीन का हो जाता है। कई ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो फोल्ड इम्प्रॉपर होते हैं तो वो एग्रीगेट्स बना लेते हैं। तो ऐसे कुछ केसेस में जैसे देखो, जब अगर चैपरॉन्स हैं तो आपको जो है कुछ जो है पार्शली फोल्डेड, कुछ पार्शली फोल्डेड और कुछ नेटिव मिलेगा, मतलब आपको अनफोल्डेड मिलेगा, मोल्टन ग्लोब्यूल मिलेगा, डिस्क्रीट मिलेगा और क्या मिलेगा, नेटिव। अगर चैपरॉन्स होंगे, if you will have the chaperones, आपको यही चार स्टेट्स मिलेगा। लेकिन अगर चैपरॉन ना हो तो, अगर चैपरॉन ना हो तो आपको कुछ एग्रीगेट्स मिलेंगे, जैसे एमाइलॉइड फाइब्रिल का नाम सुना होगा, एग, जैसे एग्रीगेट्स के तौर पे आपने प्रायोन्स का नाम सुना होगा, सुना प्रायोन्स का?
तो ये कुछ ओलिगोमर्स होते हैं। कमाल की बात होती है कि इनमें जो एप्रायोन्स है या जो एमाइलॉइड फाइब्रल्स है, ये जो है आपस में इंटरमॉलिक्यूलर कॉन्टेक्ट करते हैं। यहां पे जो कॉन्टेक्ट होते हैं सारे इंट्रामॉलिक्यूलर है, मतलब उसी मॉलिक्यूल के बीच इंट्रा है, लेकिन यहां पे कई सारे मॉलिक्यूल इंटरमॉलिक्यूलर शो करते हैं और ये हद से ज्यादा स्टेबल हो जाते हैं। इनका एनर्जी फनल में ग्लोबल मिनिमा देख रहे हो, नेटिव का ग्लोबल मिनिमा यही है। इसके हिसाब से जरा सा देखो, एमाइलॉइड फाइब्रल का ग्लोबल मिनिमा उससे बहुत नीचे है, तो एमाइलॉइड फाइब्रल और भी ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। किससे? नेटिव से। अगर नेटिव, अगर वो अन एग्रीगेट हो गया तो नेटिव अगर किसी वजह से मिसफोल्ड होके एग्रीगेट, ये देखो कि याद रहे कि ये जो यूएमडीएन है ये करेक्टली फोल्डेड की कहानी है। कैसे है? करेक्टली फोल्डेड की। जब करेक्ट फोल्डिंग होगा तो आपके यही चार स्टेट बनेंगे, लेकिन अगर कहीं पे क्या हो जाए, मिसफोल्डिंग, क्या हो जाए, मिसफोल्डिंग या इनकरेक्ट फोल्डिंग हो जाए, ऐसे केसेस में आपको एमाइलॉइड भी मिलेंगे। तो आपका जो स्ट्रक्चर आएगा या आपके जो एनर्जी फनल का कॉन्सेप्ट आएगा, इसको हम बोलते हैं यू सबसे ऊपर, फिर एम, फिर डी, फिर N and A, U M D N A आ जाएगा। तो अगर मैं बोलूं करेक्ट फोल्डिंग, अगर फोल्डिंग कैसी हुई हो, करेक्ट हुई हो, तो करेक्ट फोल्डिंग हुई हो तो सबसे ऊपर unfolded molten globule, discrete, native, U M D N. और अगर इनकरेक्ट या मिसफोल्डिंग हुई हो तो यहां पे सबसे ज्यादा U M D N N A. ठीक है, मैं इसका निमोनिक्स बताता हूं, आपकी मर्जी है कर लो। ठीक है, तो किसी को भी आज फरवरी का महीना चल रहा है तो I love you is old dated concept है ना। I love you अब कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं रहेगा किसी को प्रपोज करने का। अगर प्रपोज करना है तो ये कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, you and me, you and me मिलके डीएनए जो है, डीएनए जो है ट्रांसफर करते हैं, तभी तो जाइगोट बनेगा ना भाई। तो ये कहानी हो जाएगी। <laughs> तो ऐसा कॉन्सेप्ट आप ट्राई कर सकते हो, यू एंड मी। ये एक नया तरीका है, वो पुराना तरीका है, उसका यूज मत करना, कोई फायदा नहीं है। चलो, तो ये यू एम डी एन ए हो गया। अब आगे यू एम डी एन भी रख सकते हो। तो करेक्ट फोल्डिंग के लिए ये होगा, इनकरेक्ट में ये चीजें, ये एक एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा ए। अब ए को चाहे आप एमाइलॉइड बोलो या आप एग्रीगेट बोलो, बात जो है कोई दिक्कत की नहीं है, एक ही चीज है, मतलब लगभग कम ही होंगे एग्रीगेट या एमाइलॉइड का। ठीक है।